Azam,
Laila, तुम इतवार के दिन भी काम करती हो?
क्लास के लिए नहीं, रिजाइन करने आई हूँ।
रिजाइन करने आई हो? तुम्हारे लिए तो ये बेहतर ही है। तो फिर तुम यहां पर किस लिए आई हो?
Tum mujh se sawal kyonn pooch rahe ho? Aur तुम सुबह सुबह यहाँ क्या करने आए हो?
चोरी वाले मामले के बारे में कुछ बात करनी थी तो शायद आपसे मिलने के लिए यहां पर आया था। तुमसे भी पूछने वाला था मैं। मुझे लगता है कि जिस रात यहाँ चोरी हुई उस रात यहाँ लोगों को हिप्नोसिस किया गया।
हिप्नोसिस?
हाँ,
ऐसा कुछ सच में होता है?
अस्तरल का सफर, दिमाग के रास्ते, रूहानी सफर। जानती हो तुम कुछ?
हाँ, मेरा मतलब सुना है इसलिए जानती हूँ।
मालूमात हासिल करने के बाद लगता है कि उस रात यहाँ पर लोगों को हिप्नोटाइज किया गया था। उस वक्त का लोगों को कुछ याद नहीं। तुम असल में घर से बाहर थी, क्या तुम्हें इस तरह की कोई बात याद है?
नहीं, मेरा मतलब याद नहीं, और ऐसा कुछ देखा भी नहीं, पता नहीं कुछ। नहीं, मैं नहीं जानती।
लैला, क्या सरप्राइज है, खुश आमदीद।
Thank you Shadab साहब।
आजम, उम्मीद है आप सवाल जवाब करके लैला को तंग नहीं कर रहे होंगे, क्योंकि ये भी हमारी फैमिली का एक हिस्सा है।
मेरे भाई, मुझसे तो तुम बहुत पूछगछ करवा रहे हो, इससे भी तो करवाने चाहिए तुम्हें।
आपा, आप भी ना, लैला का इस सबसे आखिर क्या लेना देना? आप उस दिन घर में ही तो थीं।
यकीनन कुछ नहीं होगा। वैसे भी किसी गलती से लैला का कुछ लेना देना नहीं होता।
यहां क्यों खड़ी हो? अंदर आओ ना, कॉफी पीते हैं। रिजाइन नहीं दिया, मुझे इसकी बहुत खुशी है। चलो आओ ना, सेलिब्रेट करते हैं।
शादाब साहब, मैं उसी लिए यहाँ आई हूँ। आप इसे भूल आए थे, मैं वापस करने आई हूँ।
ईशल से मिल लेती, तुम्हें बहुत याद कर रही है।
हाँ, मुझे भी बहुत याद आई, देख लेती हूँ।
कुछ मिला
हाँ, कुछ मालूमात तो हासिल हुई हैं। उन्होंने बड़े दिमाग से ये काम किया है। लगता है उस रात यहाँ चोरी से पहले सबको हिप्नोटाइज किया गया।
क्या?
किसी भी निशान के ना मिलने का सबब यही है। यानी जिस वक्त चोरी हो रही थी उस वक्त यहाँ सब लोग सो रहे थे।
बात सुनो लैला, मैं जानती हूँ तुम क्या करने की कोशिश कर रही हो, मुझे धोखा नहीं दे सकती।
क्या क्या करना चाहती हूँ? आप मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगी, बहुत हुआ।
तब तक पीछा नहीं छोड़ूंगी जब तक तुम पीछा नहीं छोड़ देती। इस्तीफा तो दे चुकी हो लैला, फिर क्या लेने आई हो यहाँ तुम? हाँ लैला, क्या चाहती हो हमसे?
फिर किस चीज के पीछे हो सकती हूँ मैं विदाद मैडम? मैं एक नॉर्मल पियानो टीचर हूँ।
हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, तुम एक नॉर्मल सी पियानो टीचर हो और कुछ नहीं समझी तुम। लेकिन मुझे कभी नहीं लगा कि तुम सिर्फ एक पियानो टीचर हो। जब भी तुम आई हो तुम्हारा ध्यान पियानो के अलावा हर चीज पर होता है।
क्या कहना चाहती हैं? आपको मुझसे प्रॉब्लम क्या है? आपको और कोई काम नहीं है? मुझसे लड़ने का इंतजार कर रही थी। मैं शादाब साहब से कहती हूँ आपके लिए कोई काम ढूंढ देंगे।
बकवास बंद करो अपनी। लॉकेट वापस कर कर तुम मेरे भाई को बेवकूफ बना सकती हो, लेकिन मुझे नहीं लैला। मेरी तरफ देखो पियानो टीचर, तुम सबको बेवकूफ बना सकती हो लेकिन मुझे नहीं बना सकती, समझी तुम? सबकी आंखों में धूल झोंक सकती हो लेकिन हरगिज ये मत समझना कि मेरी आंखों से बच जाओगी।
मेरा ऐसा कोई मकसद नहीं, लेकिन आपकी इतनी परेशानी से ये जाहिर होता है कि आप इस घर की मालकिन नहीं बन सकती। इस बारे में मुझे परेशान मत करें। सिर्फ जिद की वजह से ऐसा ना हो कि मैं आपके शक को हकीकत में बदल दूं।
अच्छा तो ऐसी बात है, शक को हकीकत में बदलोगी?
लैला आपा,
इशिल मेरी जान, ओ ओ मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। अच्छा बताओ तुम कैसी हो?
ठीक हूँ।
तुम्हें पता है मैंने तुम्हें कितना मिस किया?
आपसे ज्यादा मैंने याद किया।
मैंने भी तुम्हें बेतहाशा मिस किया।
मैंने भी आपको बेतहाशा याद किया।
इस बच्ची का इस्तेमाल कर रही हो तुम।